देश में कोरोना के हालात भयावह हैं, लेकिन इस सब के बीच दिल्ली और मुंबई से कुछ राहत वाली खबर आ रही है। यहां कोरोना के केस घट रहे हैं। दिल्ली में तो कोरोना के केस काफी घट गए हैं, जबकि मुंबई की बात करें तो रफ्तार धीमी पड़ी है। और ये वही दो शहर हैं जिनके कोरोना केस कुछ रोज पहले डरा रहे थे।
देश में कोरोना के मामले नित नए और डराने वाले रिकॉर्ड बना रहे हैं। तमाम कोशिशों के बाद भी हर रोज नए केस बढ़ रहे हैं। सोमवार को देश में पहली बार नए कोरोना केस का आंकड़ा पचास हजार के करीब जा पहुंचा। लेकिन राहत की खबरें आईं देश के दो बड़े महानगरों दिल्ली और मुंबई से। यहां कोरोना के मामले घट रहे हैं। पहली बात दिल्ली की करते हैं। देश की राजधानी में पहली बार कोरोना के कम मामलों ने राहत दी है। दो दिन के आंकड़ों को एक साथ देखें तो बदलाव साफ दिखेगा। तेईस जून को दिल्ली में नए केस की तादाद तीन हजार नौ सौ सैंतालीस थी। एक महीने से ज्यादा वक्त बाद सोमवार सत्ताईस जुलाई को नए केस की तादाद रही सिर्फ छह सौ तेरह। इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि दिल्ली में हालात काबू में हो रहे हैं। एम्स के डायरेक्टर भी कह चुके हैं कि दिल्ली में हो सकता है कि पीक गुजर गया हो।
पीक का यह मतलब है कि अब आपके जो केसेस हैं वो फ्लैटन कम उतने ही हुए और आस्ता आस्ता केसेस कम होने लगे। उसका ये मतलब हुआ कि आपने वहाँ पे जो भी कंटेनमेंट स्ट्रैटेजी यूज़ की उससे आपने केसेस को बढ़ने नहीं दिया और आगे फैलने नहीं दिया।
एक और राहत की बात यह है कि दिल्ली में रिकवरी रेट देश में सबसे शानदार अठासी दशमलव छह आठ फीसदी हो चुका है और एक्टिव केस की तादाद दस हजार नौ सौ चौरानवे रह गई है।
देखिए, अभी कोरोना की ऊपर जो है ना, जो अपनी तैयारियां को एकदम से कम करना मुश्किल है। आ, पूरे देश में जिस तेज़ी से बढ़ रहा है, तो हम दिल्ली के अंदर कम हुआ है, काफ़ी कम हुआ है पिछले दो दो महीने के अंदर, बट अभी भी सतर्क रहने की बहुत ज़रूरत है।
कोरोना काबू में आने के संकेत के बाद दिल्ली सरकार ने स्पेशल ऑर्डर जारी करके हॉकर्स और रेहड़ी पटरी वालों को भी काम करने की छूट दे दी है। हालांकि वीकली बाजारों पर अभी रोक रहेगी। इस बीच मुंबई में भी रोजाना नए केस घट रहे हैं। महाराष्ट्र के कुल केस में मुंबई की हिस्सेदारी घट रही है। सोमवार को मुंबई में नए कोरोना केस एक हजार इक्कीस दर्ज किए गए। महाराष्ट्र में कुल केस तीन लाख तिरासी हजार सात सौ तेईस है। इनमें मुंबई का हिस्सा एक लाख दस हजार के करीब है। यह हिस्सेदारी करीब उनतीस फीसदी है, जबकि अप्रैल के आखिर में महाराष्ट्र के सड़सठ फीसदी मामले सिर्फ मुंबई से थे। यानी मुंबई में भी हालात काबू में आने लगे हैं। आज तक ब्यूरो।